नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप लोग जो बहुत ही अच्छे होंगे। सो, सो सबसे पहले तो मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं कि हमारा लाइनक्स का कोर्स जो है वो स्टार्ट होने जा रहा है ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल से। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं, जो सीखना चाहता है, वन मंथ का कोर्स है बेसिक से एडवांस लेवल तक का, तो अगर आप वो ज्वाइन करना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सअप नंबर जो कि डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप वहां पे जाके मेरे से व्हाट्सअप करके एडमिशन ले सकते हैं। सो, दोस्तों अभी आज हम बात करेंगे इस वीडियो में कि static route और static default route, ये दोनों में क्या डिफरेंस है और कौन सा राउट जो है वो कहाँ पर कॉन्फ़िगर किया जाता है। तो चलिए देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। आज हम पूरा डिटेल में Practical करेंगे इसका, static route का और static default route का। So as you can see कि ये जो डायग्राम आप देख पा रहे हैं, तो यहाँ पर जो है ये पीसी के ऊपर सभी पे मैंने आईपी एड्रेस जो है कॉन्फ़िगर कर दिया है, आप देख सकते हैं। ठीक है, ये सभी जगह पे कॉन्फ़िगर किया हुआ जो भी आईपी एड्रेस है। बेसिकली पांच नेटवर्क यहाँ पे चल रहे हैं। यहाँ पे ये वाला जो नेटवर्क है इसमें जो है ten dot zero slash twenty four का नेटवर्क चल रहा है और यहाँ पे सेंटर वाले में thirty dot zero slash twenty four का नेटवर्क चल रहा है और ये लास्ट वाले में fifty dot zero slash twenty four का नेटवर्क जो है चल रहा है। वो तीन router लिए हैं और यहाँ पे ये दोनों router के बीच में twenty dot zero slash twenty four का नेटवर्क चल रहा है और यहाँ पे इन दोनों राउटर्स के बीच में forty dot zero slash twenty four का नेटवर्क जो है चल रहा है। और ये आईपी एड्रेस जो इनके पोर्ट्स के ऊपर डलने हैं वो मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं। तो सबसे पहले चलिए वन बाय वन जो है, ये router वन है, router टू है, router थ्री है, यहीं पे इन पे पहले तो आईपी एड्रेस जो है कॉन्फ़िगर कर लेते हैं। और एज you can see यहाँ पे सिस्टम डायलॉग बॉक्स आया है, इसका मतलब यहाँ पे अभी कुछ भी कॉन्फ़िगरेशंस नहीं करे गए हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर लेता हूँ। पहले एनेबल में चलते हैं, यहाँ पे चलते हैं ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन मोड पे, इंटरफेस एफ जीरो स्लैश जीरो, इसको आईपी एड्रेस दे देते हैं जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है one nine two dot one six eight dot ten dot one, two five five dot two five five dot two five five dot zero, और यहाँ पे नो शटडाउन कर देते हैं। और ये हमारा हो गया। अब इसके बाद जो है हम यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, interface S zero slash zero slash sorry zero slash one slash zero, interface पे जाना है, आईपी एड्रेस देना है one nine two dot one six eight dot twenty dot one, two five five two five five two five five dot zero, ये इसका सबनेट मास्क है, इसको देते हैं, कर देते हैं नो शटडाउन। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि क्लॉक जो है वो इस तरफ है, तो हमें यहाँ पे क्लॉक रेट भी डिफाइन करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे क्लॉक रेट दे देते हैं six four double zero, sorry triple zero, तो सिक्सटी फोर थाउजेंड हमने क्लॉक रेट दे दिया है। अब ये हमारा कंप्लीट रेडी हो चुका है और इस पे हमें कोई भी और राउटिंग कॉन्फ़िगर नहीं करनी है। अभी हम सिर्फ पहले क्या कर रहे हैं, सिर्फ यहाँ पे आईपी एड्रेसेस सीरियल पोर्ट्स को जो है या जो भी इस पे इंटरफेस है उनको आईपी एड्रेस प्रोवाइड कर रहे हैं। ठीक है, अभी सेकंड वाले पे चलते हैं और यहाँ पर भी जाकर जो है हम नो करते हैं और यहाँ पे चलते हैं एनेबल करते हैं, ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन मोड पे चलते हैं और ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन मोड पे जाने के बाद हम यहाँ पे लिखते हैं इंटरफेस एफ ज़ीरो स्लैश ज़ीरो और यहाँ पे आईपी एड्रेस दे देते हैं इसको one nine two dot one six eight dot thirty dot one, two five five dot two five five dot two five five dot zero, no shutdown. ये हो गया हमारा। इसके बाद interface S zero slash zero slash zero जो कि हमारा router वन की तरफ का इंटरफेस है, और यहाँ पे जाके हम इसको आईपी एड्रेस दे देते हैं one nine two one nine two dot one six eight dot twenty dot two, two five five dot two five five dot two five five dot zero. यहाँ पे हम कर देते हैं नो शटडाउन। तो ये स्टेट भी आप हो चुका है। अब हमने यहाँ पे इसका जो थर्ड router की तरफ का सीरियल पोर्ट है ये वाला, इसको कॉन्फ़िगर करना है। तो हम चलते हैं यहाँ पे interface S zero slash one slash zero, इसको करते हैं। अब इसमें आईपी एड्रेस असाइन करते हैं one nine two dot one six eight dot forty dot one, two five five dot two five five dot two five five dot zero. अब इसको करते हैं नो शटडाउन, क्योंकि यहाँ पे क्लॉक रेट डिफाइन करना है तो हम यहाँ पे लिखेंगे क्लॉक रेट सिक्स फोर ट्रिपल ज़ीरो। तो यहाँ पे क्लॉक रेट भी हमने डिफाइन कर दिया और इसको हमने नो शटडाउन भी कर दिया। तो यहाँ पर भी हमारा काम हो गया कॉन्फ़िगर का। अब इसके बाद थर्ड पे चलते हैं और यहाँ पर जाकर जो है हम आईपी एड्रेसेस वगैरह देते हैं। पावर ऑफ है, पावर ऑन कर देते हैं इसको। तो ये जब तक बूट हो रहा है तब तक एक काम करते हैं, हम पहले वाले router पे static route जो है वो डिफाइन कर देते हैं, लेकिन उससे पहले I think ये रेडी हो ही चुका है तो पहले इसको कॉन्फ़िगर ही कर लेते हैं। और यहाँ पे हम चलते हैं, एनेबल करते हैं, ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन मोड पे चलते हैं। यहाँ पे लिखते हैं इंटरफेस एफ ज़ीरो स्लैश ज़ीरो। अब इस पे आईपी एड्रेस देंगे हम one nine two dot one six eight dot fifty dot one, two five five dot two five five dot two five five dot zero, no shutdown. तो ये हो गया हमारा। सीरियल पोर्ट को करेंगे configure S zero slash one slash zero. अब इसको हम आईपी एड्रेस दे देंगे one nine two dot one six eight dot forty dot two और two five five dot two five five dot two five five dot zero, no shutdown. तो ये भी हमारा हो गया। अब इसके बाद एंड करते हैं और यहाँ पे अभी ये सब रेडी हो चुका है, तो मैं यहाँ से पिंग करके देख लेते हैं कि हमारा पिंग जो है वो कहाँ तक जा रहा है। तो सर यहाँ पे मैं लिखता हूँ पिंग one nine two dot one six eight dot ten dot three करता हूँ, जो कि इसका सेल्फ ये सेकंड पीसी का आईपी एड्रेस है। आप देख सकते हैं रिप्लाई आ रहा है। अब हम गेटवे को पिंग करेंगे टेन डॉट वन को, तो टेन डॉट वन का भी जो गेटवे का रिप्लाई भी आ रहा है। और अब अगर मैं यहाँ पे सेकंड नेटवर्क जो है ट्वेंटी डॉट वन को अगर मैं पिंग करता हूँ तो ट्वेंटी डॉट वन को भी जो है ये पिंग कर रहा है। उसका रीज़न ये है कि ये जो router है उसके पास में दोनों ही लोकल पोर्ट्स के जो नेटवर्क हैं वो अवेलेबल हैं।
ठीक है, तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ शो आईपी राउट करके। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है टेन वाला जो नेटवर्क है वो हमारा फास्ट ईथरनेट ज़ीरो स्लैश ज़ीरो के ऊपर कॉन्फ़िगर्ड है, और जो हमारा ट्वेंटी का नेटवर्क है वो हमारा यहाँ पे serial port zero slash one slash zero के ऊपर कॉन्फ़िगर्ड है। तो ये जो है हमारा यहाँ पे दोनों ही इंटरफेस पे कॉन्फ़िगर्ड है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे पिंग करता हूँ हमारा ये थर्ड नेटवर्क जो कि है पिंग 192.168.30.2 को करता हूँ, तो यहाँ पे हमें डेस्टिनेशन होस्ट अनरीचेबल आ रहा है। रीज़न है कि हमारा ये जो गेटवे है, इस गेट हमारा जो ये router है, इसके पास ये नहीं पता कि थर्टी router जो थर्टी का जो नेटवर्क है वो कहाँ पर अवेलेबल है, तो इसी वजह से यहाँ पे ये नहीं ले रहा। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, static route कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन में जाके हम यहाँ पे static route डिफाइन करेंगे। यहाँ पे लिखेंगे हम आईपी राउट और उसके बाद हम लिखेंगे one nine two dot one six eight dot thirty dot zero two five five dot two five five dot two five five dot zero. अब ये नेटवर्क जो है किसके द्वारा रीचेबल है, ये हमारा one nine two dot one six eight dot twenty dot two के द्वारा जो है रीचेबल है। तो हमने ये कर दिया। अब यहाँ पे थर्टी का नेटवर्क के बाद यहाँ पे फोर्टी का नेटवर्क भी है, तो हम फोर्टी का नेटवर्क भी डाल देते हैं, वो भी इसी से रीचेबल है। फिफ्टी का नेटवर्क जो है वो भी यहीं से रीचेबल है, तो हम फिफ्टी का नेटवर्क भी यहाँ पे डिफाइन कर देते हैं। अब अगर मैं यहाँ पे एंड करता हूँ, यहाँ पे शो आईपी राउट करके दिखाऊँ आपको, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन एंट्रीज हमारे पास हो गई हैं और यहाँ पे लिख के आ रहा है एस। एस का मतलब है static. तो यहाँ पे हमने static route डिफाइन कर दिया कि थर्टी का नेटवर्क जो है वो भी इसके द्वारा रीचेबल है, इसके द्वारा फोर्टी का रीचेबल है, फिफ्टी का भी यहाँ से रीचेबल है। तो यहाँ पे तो कर दिया, लेकिन उसके बाद भी अगर मैं यहाँ से पिंग करके देखूँ तो यही चीज़ जो ऊपर थर्टी डॉट टू को किया, पिंग करके देखूँ तो आप देख सकते हैं अभी भी जो है हमारे पास जो पहले डेस्टिनेशन होस्ट अनरीचेबल आ रहा था, अब उसकी जगह पे हमारे पास क्या आने लग गया, रिक्वेस्ट टाइम आउट आने लग गया। रिक्वेस्ट टाइम आउट इसलिए आने लग गया क्योंकि अभी ये इसको ये तो पता है कि वो कहाँ पर भेजना है, लेकिन इसको ये नहीं पता कि वो वहाँ पे पहुँचने के लिए यहाँ से ये डेटा इसको तो दे रहा है, लेकिन इस router को जो है वो नहीं मालूम कि वो टेन से ट्रैफिक लेना है कि नहीं लेना है। तो ये जो है अभी हम सेकंड वाले router पे चलते हैं और यहाँ पर भी जाके static route जो है हम डिफाइन करेंगे। तो मैं यहाँ पे एग्जिट करता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ आईपी राउट और यहाँ पे करने के बाद one nine two dot one six eight dot ten dot zero का नेटवर्क जो है वो कहाँ से रीचेबल है, किसके द्वारा है, one nine two dot one six eight dot twenty dot one से जो है वो रीचेबल है। अब इसी तरह से यहाँ पे फिफ्टी का नेटवर्क जो है वो भी हमें बताना पड़ेगा। तो फिफ्टी का नेटवर्क कहाँ से रीचेबल है, वो हमारा यहाँ पे फोर्टी फोर्टी, यहाँ मैं मिनिमाइज कर दूँ, यहाँ पे ये फोर्टी डॉट टू से जो है रीचेबल है, फिफ्टी का नेटवर्क यहाँ पे है, ठीक है। तो यहाँ पे हम जो है फिफ्टी का नेटवर्क डिफाइन करेंगे, ये फोर्टी डॉट टू से रीचेबल है, ठीक है, फोर्टी डॉट टू से जो है रीचेबल है, तो मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिया। एंड करते हैं और यहाँ पे जाके मैं शो आईपी राउट करके दिखाऊं आपको, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे दो एंट्रीज आ गई। तीन का तो इसको ऑलरेडी पता था, ट्वेंटी का, थर्टी का, फोर्टी का, टेन का नहीं पता था, वो मैंने बता दिया ट्वेंटी डॉट वन से जो रीचेबल है। और यहाँ पे अगर फिफ्टी का बताऊँ तो ये फिफ्टी का मैंने फोर्टी डॉट टू से जो है रीचेबल है। अब अगर मैं यहाँ से इसको पिंग करूँ, यहाँ पे पिंग करते हैं one nine two dot one six eight dot ten dot thirty, sorry three, अगर यहाँ पे करूँ तो आप देख सकते हैं सक्सेस रेट जो है वो हंड्रेड परसेंट आ गया। सेम वे यहाँ से अगर मैं कंप्यूटर से आपको वही कमांड चला के दिखाऊं जो अभी चल रही थी, तो यहाँ पे थर्टी डॉट टू को पिंग करते हो आप देख सकते हैं रिप्लाई हमें मिल रहा है, ठीक है। इसका मतलब यहाँ तक नेटवर्क क्लियर हो गया। अब अगर यहाँ पे मैं ये इसकी जगह पे फिफ्टी का नेटवर्क लेता हूँ, फिफ्टी डॉट टू करके पिंग करता हूँ, तो उसका भी यहाँ पे हमें रिक्वेस्ट टाइम आउट आएगा, क्योंकि फिफ्टी का नेटवर्क भी जो है यहाँ से आगे सेकंड router से जो है आगे थर्ड पे नहीं पहुँच पा रहा है। चलिए थर्ड को भी static route से कॉन्फ़िगर करते हैं। तो यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे का ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन मोड पे चलते हैं। आईपी राउट one nine two dot one six eight dot अभी टेन डॉट ज़ीरो का नेटवर्क जो है वो कहाँ से रीचेबल है, one nine two dot one six eight dot forty dot one से रीचेबल है। फोर्टी वन कहाँ पे है, ये फोर्टी डॉट वन जो है वो यहाँ पर है, तो फोर्टी डॉट वन जो है वो उसके द्वारा रीचेबल है। तो हम यहाँ पे एंटर करते हैं। ये हो गया टेन का नेटवर्क। अभी हमने जो है ट्वेंटी का नेटवर्क भी इसको बताना है कहाँ से रीचेबल है, ये ट्वेंटी का बता दिया। अब इसको थर्टी का बताना है, तो थर्टी का नेटवर्क भी हम यहाँ पे दे देते हैं। अब एंड करते हैं और यहाँ पे शो आईपी राउट करके दिखाऊं तो आप देख सकते हैं इसको जो है टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी थी पांचों नेटवर्क जो है इसके पास अवेलेबल हो गए हैं। अब अगर मैं यहाँ से पिंग करता हूँ हमारा टेन का नेटवर्क, तो वो यहाँ से रीचेबल होगा। टेन डॉट थ्री को करते हैं तो आप देख सकते हैं जो सक्सेस रेट है वो हंड्रेड परसेंट आ चुका है, मतलब ये कम्युनिकेट कर पा रहे हैं। लेकिन यहाँ पे हमारे पास जो है तीन एंट्रीज करनी पड़ रही हैं, राइट। अगर मैं यहाँ पे इस router की एंड पे, ये router एंड पे है, अब इसके बाद आगे कहीं नहीं है, और इसी तरह ये पहला router जो है वो भी एंड पे लगा हुआ है और इसमें भी आगे कहीं पे कोई ट्रैफिक नहीं जा रहा है, तो एक ही पोर्ट के ऊपर पूरा ट्रैफिक जा रहा है। तो ऐसे में हम जो है यहाँ पे तीन एंट्री की जगह पे ये है static, ये हमने static के लिए डिफाइन करें, तो अगर हम यहाँ पे तीन एंट्रीज की जगह पे कोई ऐसी एंट्री, एक सिंगल एंट्री कर दें जिसके द्वारा ये सारे नेटवर्क में कम्युनिकेट कर पाए, तो उसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, ये है static route जो अभी हमने किया है, इसको static route बोलते हैं। और अभी जो हम करने जा रहे हैं सिंगल एंट्री के द्वारा ये तीनों एंट्रीज को जो है वेव ऑफ करने जा रहे हैं तो उसके लिए हम करते हैं, उसको कहते हैं static default राउटिंग प्रोटोकॉल। तो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो ये जो हमने static routing करी है इसको हटाना पड़ेगा। इसको हटाने के लिए हमने क्या करना है, एंटर ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन पे जाना है। तो हटाने के लिए जो है हमने सिर्फ नो आईपी राउट लिखना है और जो भी हमने कमांड्स डाली हैं वो यहाँ से हटा देनी है। One nine two dot one six eight dot thirty dot zero, two five five two five five two five five dot zero. अब ये किसके द्वारा रीचेबल है, one nine two dot one six eight dot twenty dot two के द्वारा रीचेबल है। तो अभी वापस से ये ट्वेंटी का भी हटा दिया। अभी हमने यहाँ पे थर्टी का, फोर्टी का हटाना है, ये फोर्टी हटा दिया। अब अगर हम फिफ्टी का बचा है तो फिफ्टी को भी हटा देते हैं, ये फिफ्टी का भी हटा दिया। अब अगर मैं एंड करके आपको यहाँ पे शो आईपी राउट करके दिखाऊं तो आप देख सकते हैं अभी सिर्फ यहाँ पे जो लोकली कनेक्टेड है, कनेक्टेड जो लोकली कनेक्टेड है इस router के साथ में दो नेटवर्क टेन और ट्वेंटी का, वही यहाँ पे बचे हैं। अभी इस पे हमने क्या करना है, default static default routing करनी है। तो वो करनी है करें ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन मोड पे। अब हमने लिखना है IP route zero slash zero slash zero slash zero, subnet mask zero slash zero slash zero slash zero slash zero. अब ये, आ, ये जीरो स्लैश जीरो का मतलब कोई भी नेटवर्क हो, कोई भी नेटवर्क आगे जिसका ट्रैफिक हो, तो उसके लिए हमें यहाँ पे जीरो स्लैश लेना है, राइट। तो हमें यहाँ पे करना पड़ेगा one nine two dot one six eight dot twenty dot two से जो है रीचेबल है। कोई भी नेटवर्क आए वो ट्वेंटी डॉट टू से रीचेबल है। ये हमने एक सिंगल एंट्री कर दी। चलो मैं यहाँ पे एंड करता हूँ। एंड करने के बाद आपको यहाँ पे शो आईपी राउट करके दिखाऊँ, राउट करके दिखाऊँ आपको, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास यहाँ पे एस, पहले एस लगा, अभी एस स्टार लग गया है। एस स्टार का मतलब ये static, और स्टार का मतलब यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ, इसका मतलब होता है डिफ़ॉल्ट, ठीक है। ये लगा स्टार, तो यहाँ पे कैंडिडेट डिफ़ॉल्ट, यानी कि ये जो है static route जो हमने डिफ़ॉल्ट राउटिंग कर दी है। तो डिफ़ॉल्ट राउटिंग के अंदर हमने क्या किया है, zero slash zero slash zero slash zero slash zero, यानी कि कोई भी नेटवर्क आ जाए वो कहाँ से रीचेबल है, one nine two dot one six eight dot twenty dot two. अब यहाँ पे सिंगल एंट्री हमने करी है, राइट। हमने कोई भी थर्टी या फोर्टी या फिफ्टी नेटवर्क इसको नहीं बताया है। तो अभी यहाँ पे अगर मैं पिंग करके दिखाऊं आपको, हमारा जो नेटवर्क है ये ट्वेंटी डॉट वन को छोड़िए, अभी हम थर्टी डॉट थ्री को मैं पिंग करके दिखाऊं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने पिंग कमांड चालू कर दी है। और पिंग कमांड में पहला जो हमें टाइम आउट आता है, क्योंकि वो आर्प रिक्वेस्ट का जो है चल रही होती है, और उसके बाद हमने रिप्लाई मिल गया। इसी तरह अगर मैं यहाँ पे 50 की लेके दिखाऊं तो 50 का भी जो है हमें रिप्लाई मिल जाएगा। तो यहाँ पे पहला जो है रिक्वेस्ट टाइम आउट आएगा क्योंकि आर्प रिक्वेस्ट थी, और देख सकते हैं आप रिप्लाई आ गया है। यानी कि अब हमने तीन जगह पे तीन एंट्रीज करने की बजाय हमने सिर्फ एक एंट्री करी है। एक एंट्री क्यों करी है? क्योंकि ये router जो है एक ऐसे एंड पे है जहां पे पूरा ट्रैफिक जो है वो एक ही तरफ को जाना है। जो भी आईएसपी होते हैं वो जो आपके एंड पे जो router प्रोवाइड करते हैं उसके अंदर वो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट राउटिंग ही करते हैं, ताकि जो आपका पूरा ट्रैफिक क्योंकि एक ही तरफ आना, दो तरफ जाना नहीं है। अब यहाँ पे तीसरे router के अंदर भी हम ये चीज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए भी हमें यहाँ पे ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन मोड पे चलते हैं और यहाँ पे लिखते हैं नो आईपी राउट और उसके बाद one nine two dot one six eight dot ten dot zero two five five two five five two five five dot zero one nine two dot one six eight dot forty dot one. ये हमने नो आई कर दिया, टेन का आई नेटवर्क हटा दिया, ट्वेंटी का नेटवर्क भी हटा दिया और यहाँ पे अभी थर्टी का नेटवर्क भी हम यहाँ से रिमूव कर देते हैं। अब इसकी जगह पे हम सिर्फ एक static route डाल देंगे। तो यहाँ पे भी राउट लिखते हैं I P route one not one zero slash zero slash zero slash zero zero slash zero slash zero dot zero not slash zero dot लगाना था, sorry, one nine two dot one six eight dot forty dot one से जो है ये सारा नेटवर्क जो है वो अवेलेबल है। एंड करते हैं, शो आईपी राउट करते हैं, तो यहाँ पे जाके आप देख सकते हैं हमने सिंगल राउटिंग के ज़रिए जो है पूरा काम कर लिया। अब मैं यहाँ पे पिंग करके दिखाऊं one nine two dot one six eight dot ten dot three को, तो आप देख सकते हैं सक्सेस रेट जो है वो हंड्रेड परसेंट है। अब ये एंड वाले router हैं इसलिए हमने यहाँ पे static default routing कर ली, लेकिन अगर वहीं पे अगर मैं सेंटर वाले की बात करें तो यहाँ पे जो है हमारे को कितने एंट्री करी है हमने, दो एंट्री करी है स्टैटिकली। लेकिन अगर default static default routing करनी पड़ेगी तो वो भी हमें यहाँ पे दो ही एंट्री करनी पड़ेगी। तो इसलिए सेंटर वाले पे दोनों तरफ ट्रैफिक जा रहा है या तीन तरफ ट्रैफिक जा रहा है, तो ऐसे राउटर्स के ऊपर में आप static default routing जो है इस्तेमाल नहीं कर सकते। लेकिन एंड वाले के ऊपर में जो है आप आराम से static default routing कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पे ट्रैफिक फ्लो जो है वो एक ही तरफ है। और अगर मल्टीपल की तरफ होगा तो डेफिनेटली आपको वहाँ पे जो है एंट्रीज करनी पड़ेंगी, या फिर इसके और भी तरीके हैं वो आपको मैं अलग से वीडियोस बना के दूंगा कि किस तरह से आप जो है अलग से प्रोटोकॉल्स का इस्तेमाल करके, रिप प्रोटोकॉल है या फिर हमारा ओ एस पी एफ प्रोटोकॉल है, ई आई जी आर पी प्रोटोकॉल है, उनका इस्तेमाल करके भी जो है आप यहाँ पे पूरा काम कर सकते हैं। लेकिन static route की बात करें तो यहाँ पे जो static routing है वो आप राउटर्स पे सभी पे कर सकते हैं, लेकिन सेंटर राउटर्स पे आपको वो static routing ही करनी पड़ेगी। अगर एंड वाला router है तो वहाँ पे static default routing आप कर सकते हैं। सो दोस्तों आई होप कि आपको static routing और static default routing कहाँ पे करी जाती है वो आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपका फिर भी कोई क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है, do let me know in the comment section below. अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ बेल का आइकन दबा दें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। सो आज के इस वीडियो के लिए इतना ही। अगला वीडियो आने तक सेफ रहें, अलर्ट रहें and be always good to others.